एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन क्या होती है? एक कॉम्बिनेशन होता है वेरिएबल का और कांस्टेंट का। अभी बात करते हैं वेरिएबल क्या होता है और कांस्टेंट क्या होता है। अगर मैं एक फिगर लूँ एक्स प्लस टू तो यहाँ पे x हमारा क्या है? वेरिएबल है और टू हमारा कांस्टेंट है। इसका मतलब क्या है कि x की वैल्यू हर बार डिफरेंट हो सकती है है ना? X की वैल्यू चेंज होती रहती है, ये डिपेंड करता है सिचुएशन के ऊपर। और जो हमारा कांस्टेंट है उसकी वैल्यू हमेशा सेम रहेगी। मीन्स ये टू है तो टू की वैल्यू हर कंडीशन में सेम रहेंगी, पर जो x की वैल्यू है ना वो वेरी करती है, कंडीशन के ऊपर डिपेंड करती है। तो x की वैल्यू कभी वन हो सकती है, कभी टू हो सकती है, कभी फाइव हो सकती है। इसीलिए इसको वेरिएबल बोलते हैं। जितने भी लेटर सैम्बल होते हैं ना, लेटर्स होते हैं और सैम्बल होते हैं, इनको वेरिएबल बोलते हैं। अभी नेक्स्ट बात करते हैं हम टर्म्स की। तो टर्म क्या होती है? टर्म टर्म क्या होती है? टर्म कोई भी सिंगल नंबर हो सकता है, कोई सिंगल नंबर और साथ में वेरिएबल उसके साथ हो सकता है और वेरिएबल वेरिएबल भी हो सकता है। अगर अब इस वाली एक्सप्रेशन में हम बात करें तो यहाँ पे कितनी टर्म्स हैं? वन टू थ्री टर्म्स हैं। फर्स्ट टर्म क्या है? Five x to the power two, second term three y और थर्ड टर्म है फाइव। ये हमारे क्लियर होना चाहिए। अगर हम बात करें फैक्टर्स की, फैक्टर्स की तो इसका फैक्टर क्या होगा? फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे हम एक्स से और फिर उसको एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास ये आएगा ना। अगर इसकी बात करें इस वाले की थ्री वाई की, तो हाँ थ्री वाई का क्या आएगा? थ्री को मल्टीप्लाई करना है वाई से और लास्ट में फाइव को मल्टीप्लाई करो या ना करो वन से, यही होगा ना हमारे फैक्टर्स। ये हमारे फैक्टर्स है। टर्म का हमें पता होना ज़्यादा ज़रूरी है कि टर्म्स क्या होती है। हर एक ये टर्म्स जो है वो प्लस के या माइनस के साइन से जुड़ी हुई होती है। इनके बीच में कोई ना कोई साइन होता है। जैसे अभी ये एक टर्म है, यहाँ बीच में साइन है प्लस का, ये एक टर्म है, या माइनस का भी साइन हो सकता है। तो ये किससे जुड़ी हुई होती है? साइन से जुड़ी हुई होती है। अभी बात करते हैं कोफिशिएंट की। कोफिशिएंट भी ना दो तरह की होती हैं। देखो जी, अगर मैं ले लूँ फाइव एक्स तो यहाँ दो कोफिशिएंट है। ये हमारा न्यूमेरिकल है है ना, और ये हमारा लिटरल है। तो दो तरह के कोफिशिएंट होते हैं, एक हमारा न्यूमेरिकल, दूसरा हमारा लिटरल होता है। अगर हम इसको पढ़ें तो ये क्या बोला जाएगा, फाइव जो है ये न्यूमेरिकल कोफिशिएंट है एक्स का, और इसको कैसे पढ़ेंगे, एक्स जो है कोफिशिएंट है किसका, फाइव का। अब बात करते हैं जो हमने टर्म्स पता करी थी वो दो टाइप्स की होती है, एक तो होती है लाइक टर्म और दूसरी होती है अनलाइक टर्म। लाइक टर्म जैसे कि टू एक्स कोमा करके फाइव एक्स, यहाँ देखो जो वेरिएबल है दोनों का सेम है, इसीलिए क्या है ये एक लाइक टर्म है। दूसरा एग्जांपल अगर मैं देखूँ तो three y comma four y, ये भी लाइक टर्म है। लाइक टर्म क्यों है, लाइक टर्म क्यों है, क्योंकि दोनों के वेरिएबल सेम है। अगर अनलाइक की बात करें, अनलाइक टर्म में जैसे कि हमारे पास फाइव एक्स है कोमा सेवन वाई है, यहाँ वेरिएबल डिफरेंट है, इसीलिए ये अनलाइक टर्म है। अगर दूसरी बात करें फाइव एक्स की power three comma two x की कोई पावर नहीं है, तो ये भी अनलाइक टर्म है, क्योंकि यहाँ तो एक्स की पावर थ्री है और यहाँ एक्स की कोई पावर नहीं है, इसीलिए ये अनलाइक टर्म है। सभी एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन जो है वो पॉलिनोमियल होती है। पॉलिनोमियल के अंडर ही मोनोनोमियल आती है, बायोनोमियल आती है और ट्राइनोमियल आती है। मोनोनोमियल में क्या होता है, सिर्फ एक ही हमारे पास होल नंबर होती है और वो उसकी एक्सपोनेंट हो सकती है। जैसे सिंगल टर्म होती है, अगर या तो हमारे पास टू हुआ या फिर थ्री एक्स हुआ, ये भी एक सिंगल टर्म है, ठीक है, या फिर फाइव एक्स की पावर थ्री, ये भी एक सिंगल टर्म है। इसका मतलब ये क्या है, मोनोनोमियल है। बायोनोमियल में क्या होता है, बायोनोमियल में हमारे पास जो है दो मोनोनोमियल होती है, या तो उनका सम होता है या सब्ट्रैक्ट होता है। जैसे यही ले लें हम थ्री एक्स प्लस टू, ये क्या हो गया, बायोनोमियल हो गया। क्यों, इसमें दो टर्म्स हो गई हमारे पास अलग अलग। और तीसरी बात करें ट्राइनोमियल में, ट्राइनोमियल में जैसे कि three x plus two y minus five, तो यहाँ कितनी टर्म्स हो गई हमारे पास, थ्री टर्म्स हो गई हैं, इसीलिए क्या होगी, ट्राइनोमियल होगी। ये तीनों वैसे अंडर आती है, पॉलिनोमियल के अंदर आती है।
पॉलिनोमियल के बारे में मैंने आपको बता ही दिया था पॉलिनोमियल क्या होते हैं, जिसमें सिंगल हमारे पास टर्म भी हो सकती है, दो टर्म्स भी हो सकती हैं और बहुत ज़्यादा टर्म्स भी हमारे पास हो सकती हैं। वेरिएबल आपको सभी को पता है, जो ये हमारा क्या होता है सैम्बल्स होते हैं या लेटर्स होते हैं, उनको वेरिएबल बोलते हैं। अब बात करते हैं कि पॉलिनोमियल क्या नहीं होता। पॉलिनोमियल में जो एक्सपोनेंट है ना, जो पावर होती है वो कभी भी नेगेटिव नहीं होती और जो नंबर होता है वो पी अपॉन क्यू की फॉर्म में नहीं होता है। ठीक है, अब दूसरी बात करें कि दो वेरिएबल्स भी हो सकते हैं। यहाँ एक वाई है, एक्स है और दूसरा वाई है, तो दो वेरिएबल्स यहाँ है। अब बात करें कि स्क्वायर रूट नहीं हो सकती, तो ये इसमें बताया गया है। अभी इसमें यही बताया गया है कि एक अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन कंटेनिंग नेगेटिव और fraction exponent of a variable like ऐसे कोई भी अगर कोई नंबर हुआ तो वो क्या नहीं होगा, पॉलिनोमियल नहीं होगा। ठीक है, आगे बात करें, अभी हम बात करेंगे कि डिग्री कैसे काउंट करते हैं। डिग्री वैसे ही होता है क्या, हाईएस्ट पावर होती है डिग्री। अभी हम मैं बताऊंगी कि हाँ डिग्री काउंट काउंट कैसे करनी होती है। देखो यहाँ तीन टर्म्स है ना, तीनों टर्म्स की हम अलग अलग डिग्री काउंट करते हैं। अगर बात करें यहाँ two two x to the power नहीं, एक्स की पावर टू है, तो यहाँ पे वेरिएबल कितना है हमारा, एक्स की पावर जो है वो टू है। अगर दूसरे वाले टर्म्स में हम बात करें, यहाँ एक एक्स है, वेरिएबल एक एक्स है, एक वाई है, तो दो हमारे पास वेरिएबल हैं। ठीक है, अगर इसमें बात करें तो वेरिएबल कितना है हमारा, टू है, तो हाईएस्ट डिग्री क्या है, यहाँ भी टू है, यहाँ भी टू है, यहाँ भी टू है, तो डिग्री क्या है हमारी, टू हो जाती है। अगर दूसरे वाले में देखें, हमें जो सम है ना, वो जो पावर्स हैं उनका हमें सम पता करना होता है हाईएस्ट डिग्री पता करने के लिए। जैसे यहाँ x की पावर टू है तो टू हमने लिख दिया, y की पावर वन है तो वन, दोनों को ऐड करेंगे थ्री हो जाएगा। यहाँ x की पावर ऑलरेडी थ्री है, यहाँ x की पावर वन है और y की भी वन है, तो हमारे पास टू आ गया, और एट की कोई पावर नहीं है तो ज़ीरो। तो अगर हम देखें तो हाईएस्ट पावर का क्या जा रही है, यहाँ भी थ्री है, थ्री है, तो पावर क्या जा रही है, थ्री जा रही है, हाईएस्ट जो डिग्री है वो थ्री है। अब फिर हम डिग्री बताएं तो इस पॉलिनोमियल की डिग्री क्या है, थ्री है।
Standard form of a polynomial. Polynomial की स्टैंडर्ड फॉर्म कैसे क्या होती है? When its term are written in decreasing order of degree. Degree आपको पता ही है कैसे हम पता करते हैं। फिर जो डिग्री है उसको हम डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिखते हैं। जैसे देखो यहाँ x की डिग्री वन है, यहाँ x की डिग्री थ्री है, यहाँ कोई डिग्री नहीं है, यहाँ x की डिग्री टू है। तो अगर हम इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखेंगे तो सबसे पहले हम ये वाली जिसकी सबसे ज़्यादा हाईएस्ट डिग्री है उसको लेंगे, फिर उसके बाद उसके बाद उससे छोटी डिग्री वाले को, फिर उसके बाद वन डिग्री को, और फिर लास्ट में हम सेवन।